हेलो क्लास प्रभ ये है आपकी नो एन्ग्रो बुक आज हम आपको ईवियस का एकोज चैप्टर बताएंगे माई स्वीट हूम ये है आपका फिफ्ट चैप्टर ईवियस का माई स्वीट हूम मेरा प्यारा घर स्वीट प्यारा मीठा बोला जाता है स्वीट को मीठा भी बोला जाता है लेकिन यहाँ पे स्वीट का मतलब प्यारा से है मेरा प्यारा घर घर क्या है वो जगा है जहाँ पर हम रहते हैं जो हमारी सुरक्षा किसे किसे करता है गर्मी से, ठंडी से, बर्साथ से, जानवरों से हमारी रक्षा करता है There are several rooms in my home हमारे घर में धे सारे रूम है घर में धे सारे रूम होते है न अलग-अलग रूम होते हैं, बेड्रूम, ड्राइंग रूम My guests sit in my drawing room जैसे कि कोई महमान आता है आपके घर में तो आप उनको कहां बैठाते हो? ड्राइंग रूम में बैठाते हो ना जहां पर टीवी होता है, सोफा होता है, टेबिल होती है वो हमारा drawing room हो हुआ, घर में drawing room होता है बेड्रूम किसे कहते हैं? बेड्रूम जहां पर हम सोते हैं जहां पर हमारा पलंग होता है, वो उसको बेड्रूम कहते हैं I sleep in my bedroom, जहां पर हम सोते हैं My mother cooked food in a kitchen Kitchen किसे कहते हैं? रसोई घर को कहते हैं जहां पर मम्मी क्या करती है? खणा मनाती है उसे kitchen कहते हैं I take bath in my bathroom और bathroom जहां पर हम नहाते हैं I take meal with my family in a dining room Dining room किसे कहते हैं? जहां पर dining table रखा रहता है जहां पर सब लोग मिलके हम लोग खाना खाते हैं उसको हम dining room कहते हैं जहां कि सारे family members एक साथ मिलके खाना खाते हैं I study with my sister in my study room जहां पर मदों करें अपनी बेहन के सारत या कही भी किसी के सारत भी पढ़ते हैं स्थाड़ी रूम कहते हैं एक ईद्धी रूम भी होता है घर में बतों के घर में नहीं भी होता कहीं पर भी बैट के पढ़ सकते हैं एक ड्रॉइंग रूम, बेड्रूम, किच्चिन, बात्रूम, डाइनिंग रूम, स्टेडी रूम. ये हमारे घर के अंदर इतने रूम्स होते हैं. See the picture, name the room. The room where we sleep. कहां पे हम सोते हैं? हम ने अभी पताया आपको. बेड्रूम. यहाँ पे, फर्स्ट में आपका फिलोगा, बेड्रूम. My mother's cooks food in the kitchen. आप यहाँ पे kitchen लिखेंगे. The room where our guest sit. कहां पे बैठते हैं? ड्रॉइंग रूम. यहाँ पे ड्रॉइंग रूम लिखेंगे. The room where we study. कहां आप पढ़ते हो? Study room. यहाँ पे आप study room लिखोगे. सबकी spelling आपको अगर नहीं आती है, तो उपर spelling लिखी हुई है. इसको आप अपने आप फिल करिएगा. यह आपका हो गया. My sweet home. My sweet home. हमारे घर का मेरा प्यारा घर. जो हमें किस सिक्स से बचाता है? गर्मी, ठंडी, बसाथ, जानवर. यह सबसे हमारा प्यारा घर बचाता है. जहां हम अपनी फ्यामिली के साथ रहते हैं. अपने ममी, पापा, अपने भाई, बेन. किसी-किसी घर में उनके दादा जी, दादी जी भी रहते हैं. वो इस घर में हम लोग साथ साथ सब लोग रहते हैं. और हमारे घर में कौन-कौन से रूम होते हैं? ट्राइंग रूम, बेडरूम, बातरूम, किचिन, स्टेडी रूम. यह हमारे घर के अलग-अलग कम रहे हैं. समझ में आ गया?